कि बहुत सारे लोग जो ये सोचा करते थे कि क्योंकि अब एडल्ट्री सुप्रीम कोर्ट ने एक क्रिमिनल ऑफेंस के रूप में बंद कर दी है, ख़त्म कर दी है, तो वो अब लिव इन रिलेशनशिप में किसी के साथ भी कैसे भी रह सकते हैं। जब से सुप्रीम कोर्ट ने एडल्ट्री को क्रिमिनल ऑफेंस मानने से इनकार किया है, तब से बहुत सारे लोगों के मन में ये शंका उत्पन्न हो गई है कि अगर वो लिव इन रिलेशनशिप में रहेंगे तो उनके विरुद्ध किसी भी तरह की कार्यवाही नहीं की जा सकती। जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। ठीक इसी तरह का एक केस राजस्थान हाई कोर्ट तक पहुंचता है और राजस्थान हाई कोर्ट ने इस केस में क्या कहा और क्या था ये केस, आइए समझते हैं वीडियो में और जानते हैं कि आखिरकार क्या निर्णय दिया गया राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा। मैं एडवोकेट mohini mona आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं आप सभी का पसंदीदा चैनल mohini Mona Advocate। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इस केस के अंदर जो अपीलेंट है हरि सिंह, वो एक मैरिड कांस्टेबल है। इस हरि सिंह का निचली कोर्ट में ऑर्डर हो गया था निष्कासन के लिए और यहाँ पर इस निष्कासन के विरुद्ध इसने ये अपील फाइल की और कहा कि वो अपनी निजी ज़िंदगी में जी रहा था और अपनी निजी ज़िंदगी में अपनी इच्छानुसार वो जीने का उसके पास अधिकार है और उसका नियोक्ता यानी कि जो उसको नौकरी देने वाला व्यक्ति है वो उसकी निजी ज़िंदगी के विकल्पों को निर्धारित किसी भी तरह से नहीं कर सकता। और अपने बचाव में हरि सिंह ने हाई कोर्ट के सामने इंडियन पौराणिक कथाओं का हवाला भी दिया। हालांकि यहाँ पर जस्टिस ने उसकी सभी दलीलों को खारिज कर दिया और इस केस में राजस्थान हाई कोर्ट ने बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये कह दिया कि हाँ, निजी ज़िंदगी में स्वतंत्र रूप से अपने हिसाब से जीवन जीने का सभी को अधिकार है, लेकिन अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं तो आप कोई भी अनैतिक जीवन जीने का काम नहीं कर सकते और अगर आप अनैतिक जीवन जीते हैं तो उसको रोकने के लिए आप भारतीय पौराणिक कथाओं का हवाला भी नहीं दे सकते हैं। और ये सब कहते कहते अदालत ने कहा कि सभी सरकारी कर्मचारी कुछ विशेष नियमों से बंधे हुए होते हैं।
काम के घंटों के अंदर और बाहर दोनों जगह पर उनको आचार संहिता का पालन करना होता है। और इस बात पर भी जोर दिया जस्टिस ने कि हर एक सरकारी सेवक को लोक सेवक के रूप में अपने निजी और सार्वजनिक जीवन दोनों में अपने उच्च मानक तय करने होंगे। और यहाँ पर जस्टिस ने यह भी कह दिया कि अपने निजी स्वतंत्रता के नियमों का दावा करने की अनुमति किसी भी सरकारी कर्मचारी को किसी भी तरह से नहीं दी जा सकती। वो निरंकुश जीवन नहीं जी सकता, निरंकुश अधिकार नहीं रख सकता। हरि सिंह के इस मामले में अदालत ने यह भी कहा कि वो एक विवाहित महिला के साथ एक सरकारी आवास में रह रहा था, जबकि वो अपनी कानूनी रूप से विवाहित पत्नी और बच्चों के साथ संपर्क बनाए जाने में विफल रहा। मतलब हरि सिंह किसी और विवाहित स्त्री के साथ सरकारी आवास में लिव इन रिलेशनशिप में रह रहा था, जबकि इस हरि सिंह ने अपने पत्नी और अपने बच्चों के साथ किसी भी तरह का कोई भी संपर्क नहीं साधा। इसीलिए अदालत ने पाया कि नीचे बिल्कुल ठीक निष्कासन किया गया है इसका, और जो निष्कर्ष निकाला गया था कि इस हरि सिंह ने गंभीर कदाचार और अनुशासनहीनता की है, इसमें कहीं भी गलती नहीं की गई है। और अदालत ने अपने फैसले का समर्थन करने के लिए कानूनी मिसालों का बहुत हवाला दिया, विभागीय जांच इत्यादि का पूरा उन्होंने हवाला दिया और जितने भी एविडेंसेस हुए थे उन सभी का हवाला दिया। और लास्ट में आते आते राजस्थान हाई कोर्ट का जो फैसला है, आप सभी को भी ये स्पष्ट संदेश, ये एक क्लियर क्लियर आप लोगों को संदेश देता है कि सरकारी कर्मचारियों को निर्धारित आचरण नियमों का पालन करना चाहिए और आप भारतीय पौराणिक कथाएं या रीति रिवाजों का हवाला देकर के ऐसे नियमों को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इस केस का टाइटल है हरि सिंह बनाम राजस्थान और ये केस का फैसला आया है 20 सितंबर 2023 को। और इस फैसले को आने के बाद एक बात बिल्कुल क्लियर स्पष्ट हो गई है कि बहुत सारे लोग जो ये सोचा करते थे कि क्योंकि अब एडल्ट्री सुप्रीम कोर्ट ने एक क्रिमिनल ऑफेंस के रूप में बंद कर दी है, ख़त्म कर दी है, तो वो अब लिव इन रिलेशनशिप में किसी के साथ भी कैसे भी रह सकते हैं और ना तो कोर्ट, ना तो समाज, ना कोई और व्यक्ति उनको ऐसा करने से रोक सकता है। तो ये जो केस है इसका निर्णय इसमें एक नज़ीर साबित होगा और हर एक व्यक्ति जो लिव इन रिलेशनशिप की तरफ को भाग रहा था ये सोचते हुए कि कानून भी इसका साथ देता है। तो यहाँ आपको ये स्थिति क्लियर हो चुकी है कि कानून के हिसाब से अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में भागेंगे तो आपके ऊपर भी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी हो सकती है, आपको भी निष्कासित किया जा सकता है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.